हेलो फ्रेंड्स आज ताफी दिनों के बाद आपके लिए एक वीडियो नेकर आया हूँ मैं और आज का टॉपिक बहुत ही रिलेवेंट है आप सब लोगों के लिए चाहे आप एक स्टूडेंट हों फ्लास 11 के हों, 12 के हों, 10 के हो, 9 के हो, 6, 7, 8 ग्रेजवेशन के हों, पॉस्ट ग्रेजवेशन के हों, किसी कॉम्पेशन के तयारी कर रहे हो एवरी स्टूडेंट जो किसी एक्जाम में बैठने जा रहा है, उन सब के लिए मेरा ये वीडियो है टॉपिक है आज का, हाउ टू प्रेपेर फॉर एक्जामिनेशन एक्जाम के तयारी आखिर कैसे करें, बहुत सारे लोगी सवाल कुछते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने और टीजर्स ने आके मुझसे कहा कि आप इस टॉपिक पर प्लीज एक वीडियो बनाएए, जिसमें कुछ टिप्स हों कि किस तरह से सक्सेस्फुली आप एक्जाम के तयारी करें और अच्छे मार्स लाएं और अच्छे से उसको पास कर सकते हैं मार्स लाना इतना इइप औरन हों ऑक हुसकता हो मार्स लाना इतना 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 इसको लान हो प्रों7 आप इस पूछ आगा कभी आपको लिखना होगा जवाब देना होगा तो आप नहीं दे हाक था May 6th losing आता नहीं है तो I feel knowledge is more important than maths और knowledge का application is more important than knowledge यह तीनों चीज़े बहुत जरूरी है बहराल exam की तयारी करें तो कैसे करें सबसे पहली बात जो सबसे पहली tip में आपको देने जा रहा हूं don't cram the things don't try to mug up रटने की कोशिश ना करें वो लोग successful कभी भी नहीं हो पाते हैं जो रट करके पास होना चाहते हैं रट करके पास होने का मतलब यह है कि आपने एक सवाल लिया उसको समझा उसका जवाब रट लिया याद कर लिया अब अगर उस सवाल से हटके उस सवाल में कुछ आ जाता है तो आप नहीं कर पाते हैं कहते हैं रटने वाला जो काम है वो नहीं चल पाता है बजाए उसके समझ के याद करें समझ लें उस चीज को तो अगर आपका सवाल कुछ ट्विस्ट होके आएगा कुछ इदर उदर भी हो जाएगा तो आप उसको समझ के आंसर देपाएंगे उसी मेंसे जो आपने learn किया था यह जो आपने तयार किया था यह तो थी tip number one tip number two सबसे important होती है किसी भी exam में आपको answer को लिखना होता है तो जब भी आप कुछ याद करते हैं तैयार करते हैं तो उसको लिखकर जरूर देखिए कहा कॉम कॉमा लगना है कहा कहा कॉमा फुली स्टॉप लगना है। इंगलेश है तो as spellings कैसे होंगी All somays यह थिन्ग आएंगी जब आप उसको लिखक कर देखेंगे। जितना याद किया, जितना तयार किया, उसको लिक लिए, कुछ चीज़े आपको याद करनी पड़ती है, learn करनी पड़ती है, रेटनी पड़ती है, जैसे quotations है, वो quotations तो आपको learn करनी पड़ेंगी by heart, उसका और कोई आपके पास चारा नहीं है, तो दूसरी टिप मेरी यह है कि जो भी आप तयार करते हैं उसको लिख कर ज़रूर देखें एक नहीं कई के थी बारे लिख करके देखें तीसरी बात जितना आपने तयार कर लिया है उतने पर फोकस करें जब आपके exam से एक या दो दिन रह जाएं तो नया याद करने के कोशिश बिलकुल मत कीजिए, नया तियार करने के कोशिश मत कीजिए, मान लिए 10 chapters से, 10 में से आपके 9 chapters बहुत अच्छे हो गए, अब आप उस एक chapter पे बिलकुल भी focus मत कीजिए, जो आपको नहीं आता है, से hurry and worry करते हैं, कि ये last all hour हो जाए, अरे दस में से 9 हो गए हैं, आपका 90% अल्यडी हो चुका है, आप इस तो focus तो कीजिए, 90% consolidate कीजिए, उस 10% में मत जाए हैं, जो नहीं है, और चौती मेरी चो tip है, वो खासतोर से teachers और parents के लिए है, या आप बड़े भाई बहन हैं, किसी student के, जो आपका student, जो आपका बच्चा, आपका भाई, बहन, कोई, पेपर में एप्टेर होने जा रहा है, किसी भी exam में एप्टेर होने जा रहा है, उसको कभी ये मत कहिए, अच्छे मार्स लाने हैं, आप अपने आप से कहिए, मुझे अच्छे मार्स लाने हैं, आप दूरूरी है प्रेशर जो है वो मार्स का अपने उपर मत बनाईए दूसरे दूसरे दूसरों को मत बनाने दीजिए और जो आपसे एल्डर या टीचर कह भी रहे तो उनको भी थोड़ा सा समझा दीजिए कि मैं अच्छे सा त्यारी कर लिए मार्स भी अच्छे ही आ जाए दोट वर्यवाट दोन्स फोक्स ऑन मार्स फोकस उन लर्निंग नॉलेच लर्निक से मेरे मतला तो जो चीज़ हम नई सीख रहे हैं उसके बाद आता है एक्जाम टाइम जा रहे हैं तो स्वडा टाइम लेकर चली है जैसी एक घंटा में अब आपके एग्जाम श़ुर रहे ह बहुत अराम से पहले एक स्टैप चोड़ गया एक्जाम से रात पहले अच्छी नीन लीजिए बिल्कुल आपको इस चीज़ पर और आपको वरी मत कीजिए और बहुत आराम से रिलाक्स होके नीन लीजिए अगर आप मूवी देखने जाना चाहते हैं दोस्तों के साथ गपशप करना चाहते हैं घर में परिवार के साथ बैठना चाहते हैं बैठी एक दिन पहले तैयारी नहीं होती है तैयारी पूरे साल चलती है एक हफता पहले उसको आप फोकस करते हैं उसको रिवाइज करते हैं और एक्जाम से एक दिन पहले आप उसको छोड़ देते हैं रिलेक्स चैन के सांस दीजे लास्ट मुमेंट पे त्यारी ना होती है ना करनी चाहिए अब आप एक्जाम सेंटर पे पहुँच गए पेपर होने वाला है बिल्कुल भी नर्वज मत होई आपके साथ कोई आया तो उनको भी तसल दीजे और जो आपके साथ गहें उनसे भी मैं कहूँगा वो तसल दीजे आराम से करना है अब आपके पास पेपर आ जाता है पेपर आने से पहले बहुत ज़्यादा घवराट हो रही है बिल्कुल नहीं रिलैक्स पेपर जब हाथ में आ जाता है आपके तो पेपर को आराम से पढ़िए कुछ एक्जाम जो है जैसे सीबी एसी है कुछ और बॉडिस है वो आपको पेपर पढ़ने का टाइम भी देते है पेपर पढ़ने के लिए एक्स्टा टाइम होता है उसको आराम से पढ़ लिए फोकस कर लिए मुझे क्या करना है चैंब आपकोस सबसे पहले की लिए वो कोछ नमर नहीं है लिए उसके बाद अच्छे से तो आप प्र ocup देते हैं चले जाईए इस बात पए फोकस मत कीजिये कि मैंने पहले ही आंसर दे दी, आप यह आंसर दे दी, क्या होगा, कोई series में आने की ज़रूरत नहीं, आपको serial से आने की ज़रूरत नहीं, आप जिस तरह से आप, लेकिन आपको serial number वो लिखना है, जो question paper में दिया हुआ है, अपना serial number अलग से नहीं मनाना है, अगर वहाँ पर नर्वस मत हो यह, कई बार मैंने यह देखा है, students के अंदर, कि वो क्या करते हैं, शुरूर में तो बड़े अराम अराम से, अराम अराम से लिखना शुरू करते हैं, दो घंटे निकल जाते हैं, जब लास्ट का एक घंट रह जाते हैं, तो लगता है कि 50% से ज़्यादा paper जब आप paper देने जाएं, तो उससे पहले कम से कम दस बार question paper आप हल कर चुके हो, यानि दस sample papers आपने हल कर लिए हो, exam में जाने से पहले, इससे कम में जाएंगे तो मज़ा नहीं आए, मैं मार्स की तो बाद ही नहीं कर रहां, मार्स नहीं आएंगे, मज़ा ही नहीं आया, आ पहले, आपके exam का है, उस टाइप के 10 sample paper, आप attempt का का साहे इस अक में में जारे चाहे जा रहे हो, छाहे 12 में जाए पहले किसी अजैम में जा रहे हो, उस type के 10 sample paper और उतने ही टाइमन इससेब बलके 10 मिनट मिनित पहले करने की कोशिश कि八, पहले कर एंगे खिश एभित को पर कर दिए अब अगले पेपर की त्यारी शुरू कर दिए जब आपका लास्ट पेपर हो जाए तब सारे पेपर निकालिए फिर सोचिए मैंने क्या करा था कहां और अच्छा कर सकते और फिर एंजॉय कीजिए जब सारी एक्जाम्स हो गए आपके तब क्यों टेंचल नहीं है आ आपकी मार्जिन दोनों तरफ बना के चलें पेपर को नीट लिक करें कोई भी ब्लैंक पेज खाली ना चोड़ें बीच में लास्ट भी जब आप लिख देते हैं लास्ट तो वहां पर ब्लैंग जो ब्लैंक पेज होते हैं उस पे आप एक वो बना दीजे लाइन बना दीज आपको यहां से और अगर आपको यह जानने की कोशिश आपको चाहत है तो वहीं मुझे बता दीजेगा अगले वीडियो में इसको इसका लेंगे और किसी वीडियो में और बहुत सारी डेल में बाते करेंगे तैंक यू बैरी मच